Hello everyone, welcome back to my channel. So I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपने एग्जाम की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज की जो हमारी न्यू वीडियो है, इस वीडियो में हम लोग अगेन ethnobotany का इंडियन मेडिसिनल सिस्टम जो है ना, हम लोग का जो भारतीय जो चिकित्सक जो भी सिस्टम है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग आज ayurvedasystem पढ़ेंगे। इससे पहले we are done with the Siddha system, ठीक है। सिद्धा मेडिसिनल सिस्टम के बारे में जितना आपको जानना ज़रूरी है for any type of examination वो हमने आपको वहाँ पे बता दिया है, ठीक है। हिंदी प्लस इंग्लिश नोट्स आपको प्रोवाइड किए हैं। आज हम लोग आयुर्वेदा पढ़ेंगे। आप चैनल पर न्यू होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Now let's move on the video और आयुर्वेदा पढ़ते हैं। बहुत इंटरेस्टिंग हमने स्लाइड बनाई है तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। जो आयुर्वेदा है ना, ये जो टर्म है वो डेराइव्ड हुआ है हमारे संस्कृत टर्म से, जिसका अगर हम तोड़ते हैं वर्ड तो जो हमारा फर्स्ट निकलेगा वर्ड वो आयु निकलेगा, ठीक है, एंड then वेदा। तो आयु मतलब क्या होती है? लाइफ। जैसे आपने सुना होगा बहुत बार कि आयु इसकी कितनी, मतलब देखो हम किसी की बात कर रहे हो वो हमारे सामने आ जाए तो हम कहते हैं इसकी आयु बहुत बड़ी है, ठीक है। आयु मतलब क्या होता है? एज होता है, ठीक है, जीवन, लाइफ, दिस इज what आयु, ठीक है। वेदा मतलब क्या होता है? नॉलेज ऑफ साइंस। साइंस के, विज्ञान का जो ज्ञान होता है हम उसे वेदास बोलते हैं। जैसे आप लोग चार वेद के नाम भी जानते हो कि सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद एंड ऋग्वेद, ठीक है। ऋग्वेद जो कि सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट है। तो ये सब जो है ये क्या है? हमारे साइंस की नॉलेज है। तो जब हम आयुर्वेद की करेंगे तो हम क्या करेंगे कि जो विज्ञान का ज्ञान है, जो हमारे जीवन से, ठीक है, जो हमारे जीवन, जो हमारी लाइफ से रिलेटेड है ना, उसी को हम आयुर्वेदा कहते हैं। जो भी हमारे जीवन में हो रहा है उस, मतलब मान लीजिए कि हमारा जीवन तो भाई ठीक है एक बेस है, ठीक है, उसके अंदर हमारे जीवन के अंदर जो साइंस है, जो उसकी नॉलेज है, उसे हम आयुर्वेदा कहते हैं। समझ में आ रहा है? मतलब ये कि मान लीजिए ये हमारा जीवन है, ठीक है, this blue circle is our life, ठीक है। तो इस लाइफ में बहुत कुछ देखिए, इस, इस लाइफ में ना आप लोगों को बहुत सारे डिसीज़, बहुत सारी समस्याएँ, प्रॉब्लम, हैप्पी, मतलब हर एक चीज़, फियर, एंगर, लव, हर एक चीज़ है इस लाइफ में, ठीक है, डिसीज़ इंक्लूडिंग सब कुछ है। तो इस लाइफ की अगर हम बात करें तो लाइफ में जो साइंस है, लाइफ की जो साइंस है उसकी नॉलेज, ठीक है, मान लीजिए ये हमारा हो गया साइंस, ठीक है, ये येलो पार्ट हो गया साइंस, और ये बस मैं एक इलस्ट्रेशन बना रही हूँ, इससे कोई लेना देना नहीं है, बस समझाने के लिए बता रही हूँ। और this one is our knowledge, तो हमारे लाइफ के साइंस की जो नॉलेज है वो आपको आयुर्वेदा में मिल जाएगी। समझ में आया आपको? इससे अधिक नहीं अब बता सकता है कोई। ओके, आप लोग बहुत बोलते हो कि दीदी आप बहुत बात कर करके बताते हो, तो हम एक आपको बात बताएं, स्टोरी टेलिंग जो मेथड है ना, ये सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट मेथड है हम लोग के इंडियन की अगर हम बात करें या किसी भी एजुकेशनल, एजुकेशनल सिस्टम की बात करें। स्टोरी टेलिंग जो होता है वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है किसी को पढ़ाने के लिए, समझाने के लिए, एंड हम उसी में बिलीव करते हैं। इस वजह से हम ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों से बात करके, आपको समझा के, स्टोरी टाइप चीज़ें बना के आपको हम बताने की कोशिश करते हैं। अगर आपको नहीं पसंद आता है तो इट्स ओके, बट हमारा जो काम है as a teacher, as a आपकी बड़ी सिस्टर, हम वो करेंगे, किसी को पसंद आए या ना आए, ठीक है। अब देखिए चरक क्या है, चरक ने डिफाइन किया था आयुर्वेदा को, कैसे डिफाइन किया था देखिए कि that science is designated as Ayurveda which deals with the, ठीक है, which deals with the advantage, disadvantage as well as happy, unhappy state of life along with what is good और बैड फॉर लाइफ। समझ में आया? जैसे हमने आपको बताया कि हमारा जो लाइफ है वो क्या है, एक बेस है, इसके अंदर आपको बहुत सारे फीलिंग्स दिखाई देंगे। सबसे जो मेन चीज़ है वो तो फॉल, आप याद कर लो, फियर, ठीक है, एंगर एंड लव, ये तो आपको दिखाई देगा ही। अब इसी में आपके हैप्पी, अनहैप्पी, डिसीज, आ, बहुत एंजाइटी, डिप्रेशन, बहुत खुशी, मतलब एक्साइटमेंट, इंजॉयमेंट, ये सब कुछ आएगा। तो इसकी साइंस क्या है, आयुर्वेदा है, ठीक है। Measurement, its measurement and the life itself, Charak Sutra में आपको, आ, मिलेगा ये, ठीक है, 1 से लेकर के 4 में। Ayurveda embrace all living thing, human and non human. It is divided into 3 major branch. Ayurveda में आप हर एक लिविंग थिंग, ठीक है, लिविंग थिंग हमने बोल दिया, डैट मीन्स कि it always be human plus animal plus plant भी, भी लिविंग थिंग पे जो हमारी, आ, आयुर्वेदा होती है ना, ये, आ, मतलब एक होता है ना इनहेंस, एक बहुत खूबसूरती इम्ब्रेस करती है, समझ रहे हो। इनके 3 शाखाओं में बांटा गया है इन्हें, ठीक है। अगर हम इसको हिंदी में पढ़ें आप लोग के लिए तो चरक परिभाषित करता, करते हैं, ठीक है, करता नहीं है, करते हैं, ऑलवेज रिस्पेक्ट देना चाहिए। उस विज्ञान को आयुर्वेद के रूप में नामांकित किया गया है जो लाभ और हानि के साथ साथ जीवन के सुख और दुखी अवस्थाओं के साथ साथ जीवन के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है इसका माप और स्वयं जीवन से संबंधित है। चरक सूत्र 1 से 4। आयुर्वेदा सभी जी-, अ, जीवित चीज़ों, मानव और गैर मानव के गले लगाता है, समझ रहे हो आप, मतलब आयुर्वेदा सभी को एक्सेप्ट करता है, ठीक है। देखो अगर आप डीप पढ़ोगे, थोड़ा सा एक होता है ना पढ़ाई से प्यार करोगे, आपको सब समझ में आएगा, ठीक है। अब इनकी ब्रांचेज हमने बोला कि 3 ब्रांचेज में आयुर्वेदा को बांटा गया है। सबसे पहला है नरा आयुर्वेदा, ठीक है, जिसको कि हम लोग ह्यूमन लाइफ।
से डील करता है। नया नरा आयुर्वेदा में आप बस ह्यूमन लाइफ, ह्यूमन लाइफ की जो साइंस होगी उसकी नॉलेज आपको मिलेगी, ठीक है। फिर सातवां आयुर्वेदा जो कि आपके एनिमल लाइफ और उनके द्वारा किए गए डिसीज़ और वो जो डिसीज़ है उनसे हम कैसे बच सकते हैं, ये इन सब की नॉलेज आपको सातवां आयुर्वेदा में मिलेगी, ठीक है। फिर वृक्ष आयुर्वेदा, ये जो है ये, ये ऐसे साइंस हैं जो कि प्लांट, जो कि प्लांट की लाइफ, जो एक जीवन है हमारे पौधों का, उनकी वृद्धि और उनके रोगों, ठीक है, उनमें जो रोग हो रहे हैं या फिर उनसे जो रोग हो रहे हैं उनसे कैसे बचें, उनको कैसे ठीक करें, इन सब की हम बात करेंगे। कैसे याद करना है समझो। नरा, नर आपने सुना होगा, नर और नारी। नर और नारी क्या है? ह्यूमन है। तो नरा आयुर्वेदा में हम किसके बारे में पढ़ेंगे? ह्यूमन लाइफ के बारे में पढ़ेंगे। सातवां आयुर्वेदा जिसमें हम एनिमल एंड डिसीज इनके बारे में पढ़ेंगे, एंड वृक्ष, ठीक है, वृक्ष मतलब पेड़, ट्री। तो वृक्ष आयुर्वेदा क्या हो गया आपका? प्लांट का हो गया। तो नरा ह्यूमन का हो गया, वृक्ष जो है वो प्लांट का हो गया, तो एक ही बचा ना सातवां, तो सातवां क्या हो गया आपके? एनिमल का हो गया। याद हो गया आपको? तो इस तरीके से आप ये तीन ब्रांचेज याद कर लेना। ये इसलिए याद कर लेना कि अगर आपके पेपर में आता है लिखने के लिए आयुर्वेदा के बारे में, तो आप ये चीज़ें जब जोड़ोगे तो आपका एग्जामिनर बहुत खुश होगा, ये हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत मीन्स ना बहुत ब्यूटीफुल लाइंस हैं जो आपको लिखनी चाहिए। अब देखिए, Ayurveda believe that positive health is the basis for attaining four cherished goal of life. Ayurveda का मानना है कि सकारात्मक स्वास्थ्य जीवन के चार पोषित लक्ष्य, ठीक है, चतुर्विधि पुरुषार्थ, जिन्हें हम बोलते हैं धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। समझ गए आप लोग? धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष को प्राप्त करने का आधार है, ठीक है। ओके, तो ये बोल क्या रहा है कि आयुर्वेदा जो है ना, ये हमेशा से यही बिलीव करते हैं कि अगर आपकी जो बॉडी है, ठीक है, if I am saying the body, ठीक है, ये जो टर्म बॉडी अगर हम बोल रहे हैं तो आप युद्ध, आ, ये जो यूनानी, सिद्धा और आयुर्वेदा है, इसमें आप ये समझोगे कि अगर हमने बॉडी बोला है तो ये इंक्लूड कर रहा है माइंड प्लस सोल को भी, ठीक है। तो अगर हम बॉडी बोल रहे हैं that means कि it include the mind as well as the soul. तो पॉजिटिव हेल्थ अगर हमारे बॉडी की होगी प्लस माइंड प्लस सोल, अगर इन तीनों की होगी तभी हम अपने लाइफ के जो अल्टीमेट फोर गोल्स हैं, ठीक है, अल्टीमेट फोर गोल्स हैं, उन्हें हम प्राप्त कर पाएंगे, जो है धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। ये जो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष है, ये हमारी लाइफ का हिंदू रिलीजन में पहले से अगर पढ़ते आओगे ना, वैदिक, बुद्धिस्ट, ये सभी जब पढ़ोगे, जैनिज्म, तो जो सेल्वेशन होता है वही हमारा अल्टीमेट गोल होता है। और अगर अभी की बात करें तो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये हमें तभी मिलेगा जब हमारी बॉडी जो होगी उसकी पॉजिटिव हेल्थ होगी। पॉजिटिव हेल्थ मीन्स कि हमारा बॉडी सही रहेगा, हमारी शारीरिक स्थिति सही होगी, हमारी मानसिक स्थिति भी सही होगी, फुल फिट होगी, प्लस हमारा जो आंतरिक, जो हमारी सोल, जो हमारी आत्मा है वो भी संतुष्ट और बहुत खुश रहेगी। तभी हम ये चारों ही जो अब हमारे अल्टीमेट गोल है लाइफ के उनको प्राप्त कर पाएंगे। ठीक है, नाउ अगर हम बात करें कि पॉजिटिव हेल्थ को डिफाइन कैसे किया जा सकता है, तो एक लाइन है कि वेल बैलेंस मेटाबॉलिज्म अगर हमारा रहता है तो पॉजिटिव हेल्थ हमें अचीव होती है। अगर हमारे बॉडी में हर एक क्रियाएं जैसे डाइजेस्टिव जो सिस्टम है वो बढ़िया से वर्क करे, रेस्पिरेटरी बढ़िया से वर्क करे, हर चीज़ का सिक्रीशन बढ़िया से हो, ठीक है, जब जिसकी ज़रूरत हो वही एंजाइम सिक्रीट हो, कुछ एक्स्ट्रा ना हो, कुछ कम ना हो, ये सब चीज़ें जो है वो मेटाबॉलिज्म कहलाती हैं। तो जब हर एक चीज़ बैलेंस में हो तभी उसे हम पॉजिटिव हेल्थ बोलते हैं। अगर हम आयुर्वेदा के लैंग्वेज में बात करें तो दोष धातु शम्य ये जो है इन इनका मतलब सेम मीनिंग है कि वेल बैलेंस्ड मेटाबॉलिज्म, दोष धातु साम्य। ठीक है, now B की एक और है कि आप पॉजिटिव हेल्थ कैसे बोलते हो कि देखिए जो प्रसन्न आत्मा है, इंद्रिय मना, happy state of the soul, sense and the mind, sense are here means, देखिए पॉजिटिव हेल्थ तभी होगा जब आपकी आत्मा जो है वो प्रसन्न होंगी, जो इंद्रियां हैं, ठीक है, जो इंद्रियां हैं और जो आपका मन है वो खुश होंगे, तभी आप बोलते हो कि पॉजिटिव हेल्थ है। समझ गए? जैसे पॉजिटिव हेल्थ के दो, पहले हमने आपको क्या बताया कि पॉजिटिव हेल्थ रहेगी तभी हम जो अल्टीमेट चार गोल है अपने लाइफ की, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, ये प्राप्त कर पाएंगे। अब हमें ये समझना है कि भाई ये पॉजिटिव हेल्थ होगी कैसे। तो पहला कि आपका हर एक जो बॉडी का मेटाबॉलिज्म हो वो बैलेंस होना चाहिए, प्लस सेकंड क्या कि आपकी जो आत्मा है वो प्रसन्न होनी चाहिए, जो इंद्रियां हैं और जो मन है वो भी आपके खुश होने चाहिए। यहाँ पर जो हमने सेंसेस की बात की है, जो इंद्रियों की बात की है, वो फाइव ऑर्गन्स जो हमारे अंदर होते हैं, ज्ञान इंद्रियाँ उनको बोलते हैं, जैसे कि स्मेल जो है वो हमारे नोज़ के द्वारा होता है, ठीक है, टेस्ट हमारे टंग के द्वारा, जो साइट है वो है वो हमारे आइज़ के द्वारा देखना, टच जो है वो हमारे हमारे स्किन के द्वारा, प्लस जो हमारा सुनने की कैपेबिलिटी है, हियरिंग है, वो हमारे कान के द्वारा। अगर ये सभी सही है, प्रसन्न मतलब इंद्रियां जो हैं वो खुश हैं, that means कि हम पॉजिटिव हेल्थ हमारी है, हम अटेन कर रहे हैं उसको, ठीक है। उसके बाद कुछ ऑर्गन्स भी हैं जैसे कर्मेंद्रियाँ, जिसको कि हम mouth, hand, foot, organ of excretion and reproduction, ये सभी भी क्या होने चाहिए, ये सभी भी आ, साथ में अच्छे से काम करने चाहिए, किसी में कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। It is what the positive health जो कि आयुर्वेदा में बोला जाता है, ठीक है। तो that's all about the today's video. यहाँ पर ना हमने ज़्यादा आपकी मेडिसिनल की बात नहीं की है, हमने बस आपको इतना बताने की कोशिश की है कि what is actually the Ayurveda, ठीक है, आयुर्वेदा है क्या। अब देखिए यहाँ पर आ, आप, आप ये बोलोगे कि कुछ प्लांट्स भी चाहिए। I know कि there are some plants जो यूनानी में फेमस हैं, जो आयुर्वेदा में फेमस है, प्लस जो आपके सिद्धा में फेमस हैं। तो यहाँ पर हमने इसलिए इसको इंक्लूड नहीं किया क्योंकि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो इन तीनों के बाद, या फिर हो सकता है पूरी प्लेलिस्ट ख़त्म होने के बाद, या फिर हो सकता है एग्जामिनेशन के टाइम पे हम वो वीडियो बना देंगे जिसमें आपके प्लांट्स के नेम हम लिख देंगे, कुछ मेथड्स लिख देंगे जिससे आपका, और सब डिफ्रेंशिएट करके तीनों में, ठीक है। तो उससे आपका क्या हो जाएगा, बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। यहाँ पर याद करोगे सबका सब कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। तो सिद्धा आपने समझ लिया, आयुर्वेदा समझ लिया, कल हम लोग या जब भी आने वाली वीडियो होगी उसमें हम यूनानी समझ लेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, शेयर करते रहिए। Bye bye, take care, be happy, bye bye.